आपका हार्दिक स्वागत है हमारे साथ है एड़ोकेट भनुक परताब जी सर हम आप से जानना चाहते हैं कि जो नौ अगस्त को इतनी दुखत घटना जो हुई है भारतिय संविधान को जलाए गया है और जो पूरा देश उसी से चलता है सर आपका क्या कहना है देखे संविधान को जलाना मेरे शब्दों में सीधे सीधे एक देश द्रोहों का कारिया है और जिन लोगों ने भी ये काम किया है वो सारे के सारे देश द्रोही है और मुझे समझ में नहीं आता कि अभी तक राज्य सरकार या केज सरकार या पुलिस ने क्यूं अभी तक इन लोगों के खिलाब देश द्रोह का मकदमा दर्च करके उन्हें अरस्ट नहीं किया जिस समविधान से देश चलता है जिस समविधान ने इस देश के भारत के सभी नागरिवों को जीने का अधिकार दिया है उन्नती करने का अधिकार दिया है समानता का अधिकार दिया है सतनता का अधिकार दिया है महिलाओं को और हर किसी को बराबरी का अधिकार दिया है उस पाके यह यू कहूं कि मोधि सरकार के आरहसेस के ये आतंकवादियों का गुंडों का काम है। वही लोग ऐसे काम कर सकते हैं। इन लोगों के खिलाब देश द्रो का मकदमा दर्ज होके इने गरफतार किया जाना चाहिए। कड़ी से कड़ी कानुनी कारवई इनके इकलाब की जानी चाहिए। मैं सरकार से ये जानना चाहता हूँ कि दली समाज के लोगों ने जिनोंने S.C.S.T. Act के विरोध में जो उनका हक था जो अत्याचार उन पे रादिन होते हैं। और अगर राश्चे मानव अधिकार आयो की भी रिपोर्ट आप देखें। तो 90% मानव अधिकार उल्लंगन के जो मामले हैं वो दली समाज के विरोध में होते हैं। उस पे जो उन्होंने दो अप्रेल को जो बंद रखा। उसके बाद सेखलों की ताधात में F.A.R. हुई। हजारों की संक्य में लोगों को गरफतार किया गया। और अभी तक हजारों की संक्य में नोजवान बच्चे जेलों में बंद बड़े हैं। उन पे रासुका लगाई की है। तो क्या ये रासुका का काम नहीं है? जो देश में दंगा भरकाना चाहते हैं, देश के शान्ति को खत्रा जिन लोगों से पैदा है, उनके खिलाब रास्चे सुरक्षा कानून यानि रासुका यानि एने से के तहट कारवाई नहीं होनी चीए, देश द्रोके मुकदमा नहीं तो साफ़ जाही रहे हैं कि भाजपासरकार इसमें शामिद हैं। मेरा लोगों से सिर्फ इतना अन्रोध है देश की पूरी जंता से अन्रोध है कि इस विश्य में बहुत सजक्ता से काम लें। यह उकसाबे वाली कारवाई है, यह भरकाने वाली कारवाई है और ये भढ़काके अपने जाल में फसाना चाहते है उस देश में इलेक्शन से पहले दंगा कराना चाहते हैं इसलिए मेरा लोगों से निवेदन है बहुत धहरिया से काम लें इसका विरोध तो होना चाहिए जितनी भी ताकत से किया जा सके लेकिन बहुत धहरिया के साथ बहुत समझ के साथ